आउज बिल्यम्न शेतवान रजीम, बिस्मिल्लार्मान रहीम, अस्सलाम लेकुम डियर स्टुडेंट्स, माई नम इस घयूर अबास, और आई यूर फिजिक्स टीचर, तोड़े दा टॉपिक भी आपको पता है कि हम कल जो डिमेंशन वाला टॉपिक है वो भी पढ़ चुके तो माई पास नेक्स है, माई पास पहले जूनिट की एक्सरसाइज, तो सबसे पहले आज हम यह करेंगे कि हम आज टोटल जो शॉट कोशन है, आपकी एक्सरसाइज में है, नाइन है, तो हम क्या करते हैं कि फोर इस लेक्चर में हम डिस्क्राइब कर लेंगे, डिस्क्स कर तो सबसे पहला जी शॉट कोईशन है इसमें हमारे पास हमसे पुछ आगया के नेम दा सेवरर रिपीटी फिनॉमिना अकरिंग इन नेचर विच सर्व एस रिजनेबल टाइम स्टेंडर्ड के हमारे पास हमें अपनी नेचर में अपनी कुदरत में जो कुदरती तोर पर हमारे हमारे पास कुछ रिपीटी जो बार-बार बहराया जाते होते हैं वह फिनॉमिना वह अमामिल बताने हैं तो जो हमारे पास रिजनेबल स्टेंडर्ड टाइम से मुराज यह है कि जो हमारे पास उस टाइम को रिपीट करते हों एक फिक्स टाइम के बाद अपने मोशन को after a certain interval of time, कि हमारे पास ऐसा कोई भी फिनामना, ऐसा कोई भी अमल, जो हमारी नेचर में, हमारी कुद्रत में अकर हो रहे है, और वो एक फिक्स टाइम के बाद हो रहे है, उस टाइम इंटरवल के बाद जो हमारे पास फिनामना रिपीट होता रहता है, हम उसको रिपीटिटि घ्या फिनामना रणाम रहने पाद is. अब हमारे पास क्या है, छो फिनामना अकर हो रहे हमारे नेचर के अंदर, sogenanry, हमारे टाइम आप पास इसके एग्जय्म्पल्स हैं, सबसे पहले हम क्या सकता होता है, rotation of moon, जो हमारे Moon जो हमारे चांड की हरकत है जमीन के गिर्ध तो हमार पास क्या होता है कि वो एक fixed time के अंदर अपनी rotation complete करते है इस तरह secondly हमार पास सूराइज और sunset तो हमें पता है कि हमार पास जुष सूरज है वो एक fixed time पर तलुव होता है तो ये हमार पस नियचर के अंदर एक अपना अमल बार बार दोहराते रहते हैं, तो इसको हम कहते होते हैं, रिपीटि फिनॉमिना. नेक्स अमर्पस है चेंज ओफ वेड़र आपको पता है एक फिक्स टाइम के अंदर फिक्स महेनों के अंदर सर्दी आरे ओती है गर्मी आरे ओती है बहार आती है खिजाँ आती है तो यह भी रिपीटिव फिनोमेनाजी होते हैं जो कुडरती अवामिल हमार पास और नेचर के जो जमीन चकर लगाती है तो चोबिस घंटे में एक अपना चकर मुकमल करती है जिसकी वजह से हमार पास सुबह होती है फिर दुपहर होती है शाम होती है और हमार पास एक कम्प्लीट चोबिस घंटे के बाद वह अपनी रोटेशन कम्प्लीट करते है जिससे रात और दिन की अक्रेंस होती है तो यह हमारे पास पहले short question का answer था तो यह हमारे पास phenomena's आप लोग ने अच्छे से याद रखने हैं next हमारे पास second question है कि give the drawbacks to use the period of pendulum as time standard कि जो हमने time of period के लिए time period का formula हमने find किया था उसमें हम ने यह देखने कि क्या हमारे पास यही जैसे हमने पहले देखा कि हम जो repeating phenomena's हैं वो reasonable time standard को follow करते हैं क्या यह भी करता है time of जो time period of pendulum होता है तो हमारे पास time period of pendulum होता है उसके में drawbacks बताने हैं कि क्या limitations है जिसकी बिना पे हमारे पे हमारे पास यह जो period of pendulum है वो as a time standard हम यूज नहीं कर सकते हैं तो हमार पास simple terms के अंदर इसका formula है period of simple pendulum is given as t is going to 2 pi under root l over g l हमार पास length है of y जो हम pendulum में use करते होते हैं pendulum की आप length क्या सकते हो और g explanation due to gravity होता है अब हमार पास क्या है कि but this time period cannot be used as reasonable time standard क्योंकि अब हम यहाँ हमार पास यह जो time period है हम इसको as a time standard को तोर पर use नहीं कर सकते उसकी reasons यह हैं कि हमार पास जो time period होता है वो varies with gravitation acceleration g और जो g की value होती है वो तो altitude की लिहास से change होती रहती है अब जादीन बात है आप अब ही earth पे हो तो आप पास जो g की value होगी वो maximum होगी जैसे जैसे आप कहते हो कि हम उपर चलता जाते है तो हमार पास g की value की होती है negatively degrees होना शुरू हो जाती है तो altitude के लिहाँ से height के लिहाँ से g में variation आएगी तब्दीली आएगी तो लाज़ी बात उसके time period में भी आएगी तो अब हमार पास यह repeated formula तो नहों हो ना कि हमार पास fix time के बाद time period हमार पास वह हम गेन कर सके इसलिए हमार पास यह time standard को follow नहीं कर रहा है next हम दूसरी reason देखते है कि length of pendulum होती है जो bob की उपर आपने में तलब string आती है जिसके आपके अगर तो बाउब को बांगते हो तो हमार पास यह pendulum की length होती है वह भी time to time change होती रहती है आप पास winter में आपको पता सर्दी होती है तो वह wire को आती है सुकर सकती है compress हो सकती है जब summer आता है summer के वज़े से heat के वज़े से गर्मी के वज़े से वही wire को हो सकती है hell भी सकती है spread भी हो सकती है जिसकी वज़े से अगर आप पास length भी change हो रही है तो लागी बात है आप उसको भी time standard को तोर पे use नहीं कर सकते तो यह आपको दो short question यह हो गया इसके बाद हम third question के तरफ चलते है next हमार पास जो third question है उसकी statement यह है कि why do we have two units for the amount of substance the kilogram and mole असान उर्द में बताना चाहूंगा कि हमार पास वो पूछ रहे हैं कि हमार पास amount of substance को describe करने के लिए explain करने के लिए हमार पास दो units का हम इस्तमाल क्यूं करते हैं कि किलो ग्राम को भी हम उज़ कर सकते हैं और mole को भी उज़ कर सकते हैं तो दो unit हमार पास क्यूं है तो इसका answer होगा सबसे पहले आप अगर reason रखना चाहें तो लाजिन बात अगर आप पास कोई reason है तो आप उसकी heading दोगे ठीक है तो सबसे पहले reason हमार पास है mole के लिए तो हम यह describe करते हैं कि when we are concerned with number of particles then we use mole as a unit मतलब कहने का यह है कि हमार पास जब हमें चाहिए कि हम number of particles को describe करना चाहते हैं एक mole में जो number of particles हम use करते होते हैं वो तमाम की same होते हैं मतलब अगर अगर आप amount of oxygen लेना जाते हैं तो दो moles हैं तो hydrogen के भी दो moles होंगे और इस तरह मतलब हम हर particle के अगर same amount of particles यूज़ करते हैं तब हमार पास वो mole में consider होगा यहां पर मैंने लिख भी दिया कि हमार पास substance is because one mole contains the equal number of particles तो एक mole के अंदर equal number of particles होंगे तो उसको हम क्या कहते हैं moles next अगर हमें but in case when we are concerned with the quantity of matter we use the unit kilogram अब हमार पस kilogram में क्या होता है कि हम different चीज़ों की different amount consider कर सकते हैं मिसाल के तोर पर आप किसी shop के पास जाते हो shop पे तो हम different कोई भी items होते हैं किसी भी item को मतलब कुछ पौ ले लेते हैं कुछ आदा किलो लेते हैं कुछ किलो ले लेते हैं तो यह हमार पस kilogram में होता है ठीक है तो यह हमार पस different amounts के लिए यूज़ों होता है आपने याद रखना है जो main बात है इसमें कि जो one mole होता है amount of substance का unit उसमें हमार पस जो भी party cards होंगे वो हमने same amount के लेने हैं और हमार पस kilogram में क्यों होगा होगा हम different amount use कर सकते होते हैं तो यह basic reason है कि हमार पस दोनों units हम use करते होते हैं उसके बात fourth short question है मार पस three students मतलब three students have measured the length of needle with a scale on which the minimum division is one millimeter and recorded as तो यह तीन students की जो तीनों reading दिये एक ने 0.2145 meter use किये measure किये sorry उसके बात 0.21 meter और उसके बात third ने 0.214 meter measure किये तो इन में से correct कौन से है सही कौन सी है तो बच्चे मैं आपको सिखा चुका हूँ कि एक precise measurement के लिए must है कि जो उसका list count हो उसी की form में उसी की shape में मतलब जितने decimal points वहां पे हम consider करते हैं उसी के मताबिक अगर answer आता है तो वह हमार पास precise भी होगी और correct भी measurement होगी तो answer में हम देखते हैं कि हमार पास जो correct answer है वह 0.214 meter जो कि अब पस third option है अब यह किस तर है आपको पता है कि हमार पास जो लिस्ट कॉंट दिया हो one millimeter है तो one millimeter को हमार पास जो answer वो meter में हैं तो आपने वाल में मिली मीटर को क्या करना है converte कर देना है meter की form में तो हमार पास one millimeter ही 0.001 meter के बराबर होता है अब एक millimeter को हजार से तो पर फिस가ए टिवाइड करहोगे तो हमारे पेस यह में केशलों में क्वर्जयन ओजाएगी हैं यह से पहले अब लोग वोन यह को में काम कर लेंगा अब देखें, डेस्मेड प्लेसित हमारे पस कितनी है 13 तो हमारे पास आप लोगर ने ऑप्षन देख लेने तो यह ही हमारे पास क्या होगा? क्रेक्ट आंसर होगा. यहाँ मैंने लिख भी दिया कि सो लेंथ भी कैन भी प्रिसाइजली मेजर अप्टो थ्री डैसिमल पलेसे तो हमारे पास थ्री डैसिमल पलेसे इसी थर्ड ऑप्शन में आती है